तो वैसे आधुनिक मॉडर्न साइंस है, उसने तो उसने बोला है, उन्होंने उनका ऐसा कहना है कि पार्किंसन जैसी रोग को ठीक नहीं किया जा सकता, इसका कोई इलाज नहीं है। लेकिन आयुर्वेद में नेचुरल ट्रीटमेंट करने वालों का ऐसा कहना है कि पार्किंसन जैसी जटिल समस्या को भी ठीक किया जा सकता है। पार्किंसन जैसी समस्या को ठीक करने के लिए आयुर्वेद में, हर्बल में, नेचुरल में एक औषधि है, एक हर्ब है जिसका नाम है ब्राह्मी, जिसका बॉटनिकल नाम है बेकोपा मेनोरी। इस मतलब इस नेचुरल हर्ब का उपयोग सदियों से, जब से प्रकृति है तब से मानसिक जितनी भी ब्रेन की डिसीज़ हैं उनको ठीक करने में किया जाता है। खासकर जैसे पार्किंसन से, पार्किंसन को ठीक करने के लिए ये एक स्पेशली विशेष विशेष प्रकार की जो है ना औषधि है, जो सारे आयुर्वेदिक इस बात को मानते हैं कि इससे इस जटिल रोग को ठीक किया जा सकता है। एक कंपनी है Herbal Daily के नाम से, एक विश्व विश्वविख्यात कंपनी है। तो इन्होंने क्या किया है कि ब्राह्मी सायरप को, ब्राह्मी को, जो ब्राह्मी का पौधा है, इसको प्राकृतिक तरीके से और उसके साथ में मॉडर्न तरीके से प्रोसेस कर लहसुन, अदरक, हल्दी, नींबू और सेब के सिरके के साथ में शहद को मिला के एक नेचुरल टॉनिक तैयार किया, जिसका नाम है हर्बल डेयरी ब्राह्मी। ये ब्राह्मी इतनी कारगर है कि इसका इस्तेमाल करने से हज़ारों लोगों ने अपनी मतलब पार्किंसंस जैसी डिसीज को काफ़ी हद तक सुधारा है, काफ़ी हद तक, बहुत हद तक ठीक किया है। हज़ारों लोगों ने इसका इस्तेमाल किया, हज़ारों लोगों ने इसका फ़ायदा उठाया और इसके रिजल्ट भी आए हैं। अब इसके साथ में देखा जाए, जैसे कोई जब जब कोई जटिल रोग हो जाता है तो कोई एक सिंगल औषधि काम नहीं करती है या एक कम मात्रा में काम करती है। इसकी कार्य काम करने की क्षमता, कार्य क्षमता को बढ़ाने के लिए हर्बल में, आयुर्वेद में कुछ और हर्ब हैं जिनका इसके साथ इस्तेमाल करना चाहिए, इस्तेमाल पहले से होता आ रहा है। तो उनमें से एक हर्ब है जिसका नाम है शंखपुष्पी। शंखपुष्पी का भी उपयोग बहुत टाइम से, बहुत टाइम पहले से आ, मस्तिष्क की कई प्रॉब्लम है उनमें याददाश्त को तेज़ करने में, <clears throat> किसी चीज़ को याद करके सेव करने में हज़ारों सालों से उपयोग होता है। एक ये ड्रग है जिसका उपयोग हर्बल का जो टॉनिक है ब्राह्मी, उसके साथ में उपयोग करना है। अगली जो औषधि है ये आयुर्वेद में एक आयुर्वेद रत्न के रूप में, आयुर्वेद अमृत के रूप में जानी जाती है। ये है शुद्ध देसी गाय का घी। तो जो हर्बल डेली कंपनी है उसने इसको नए तरीके से प्रोसेस कर तैयार किया है। इसको क्या करना होता है कि रात को सोते टाइम पे दोनों नाकों में एक एक ड्रॉप को डालना होता है, दो दो ड्रॉप को डालना होता है और फिर आराम से सोते रहना होता है, जिससे कि वो घी धीरे धीरे आपके नाक से होते हुए ब्रेन में पहुंच जाए।
अगली हम औषधि के बारे में, अगली हम ड्रग के बारे में, हर्ब के बारे में बात करें तो अब जैसे ये बात मैं बता देता हूँ कि इन दो के अलावा भी मतलब हर्बल में, आयुर्वेद में बहुत सारी ऐसी हर्ब हैं जिनका उपयोग नर्वस सिस्टम और ब्रेन में होने वाली डिसीज को ठीक करने में किया जाता है। पार्किंसन जैसी जटिल समस्या को ठीक करने के लिए बहुत सारी हर्ब का इस्तेमाल किया जाता है। तो जो Herbal Daily की कंपनी है तो इतनी सारी हर्ब को लेने में जब किसी पेशेंट को परेशानी होती है तो इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए क्या किया कि ये 23 जो ड्रग हैं उन्होंने जो है 23 ड्रग को पसंद किया, इन सबको इकट्ठा करके एक हर्बल बेज कैप्सूल में तैयार किया जिसको आसानी से इंटेक किया जा सके, आसानी से लिया जा सके, है ना। तो ये बॉडी बैलेंस के नाम से उन्होंने तैयार किया है बेज कैप्सूल को, ठीक। ये तीनों ड्रग हो गई हैं। तो जैसे पार्किंसन जैसी जटिल समस्या को समाधान के लिए, ठीक करने के लिए इन चारों का, Herbal Daily ब्राह्मी है, बॉडी बैलेंस के कैप्सूल है, वैदिक घी है और शंखपुष्पी जो हर्ब है, इन चारों को एक साथ इस्तेमाल करना है। इन चारों का एक साथ इस्तेमाल करने से पार्किंसन जैसी जटिल समस्या से भी आराम से जो है निजात पाई जा सकती है। इसको बहुत काफ़ी हद तक जो है ना सुधारा जा सकता है। इस समस्या के सम, ये जो समस्या का जैसे समाधान हुआ है, इन सब ड्रग को, ये जो ड्रग हैं, इन सारी ड्रग को आप जो है ना हमारी एक वेबसाइट है, उस वेबसाइट से इसकी डिटेल ले सकते हैं और आप उसी वेबसाइट से इनको ऑर्डर कर सकते हैं, ऑर्डर करके अपने घर मंगा सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए हमारी एक वेबसाइट है herbal daily dot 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 in, तो इस पर आप लॉगिन करके सारी जानकारी भी ले सकते हैं और इन नंबर पे कॉल करके जो भी आपको समस्या हो उसके बारे में या प्रोडक्ट के बारे में जानकारी ले सकते हैं। अच्छा, और मैं आज आपको जैसे मैं बता देता हूँ कि इसके अलावा भी बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जो हमारी वेबसाइट पे हैं, उनकी जानकारी भी आपको वहाँ से मिल जाएगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक या शेयर करना ना भूलें। Thank you.